Hello students, Drishya Success Academy online classes में एक बार पुनः आपका स्वागत है। मैं विशाल सर एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। मेरे अंग्रेजी विषय के विद्यार्थी जो कि BA, BSc, BCom first semester के छात्र हैं, उनके लिए मैं लगातार वीडियोस दे रहा हूं, जिसमें कि अब तक मैं आपको छः शॉर्ट स्टोरीज़ जो आपके सिलेबस में प्रेस्क्राइब्ड हैं उनके वीडियोस मैं आपको दे चुका हूं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में आप चले जाएं, वहां आपको वो वीडियोस मिल जाएंगे। और आज मैं आपको जो प्रोज सेक्शन है, जो कि आपकी सिलेबस की यूनिट नंबर सिक्स है, उसका पहला राइटर फ्रांसिस बेकन और उनके द्वारा लिखा गया ऐसे ऑफ स्टडी आपके लिए लेकर आया हूँ। बहुत खूबसूरत ऐसे है, तो <clears throat> आज मैं स्टार्ट करूँगा वो। तो देखिए, मैंने लिखा है of studies by Francis Bacon, Francis Bacon के द्वारा लिखी गई ऑफ स्टडीज़। अब इसमें कुछ पॉइंट जैसा कि मैं आपको देता हूँ, तो पहले इम्पोर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लेते हैं। तो पहला पॉइंट है, Bacon was born on January twenty two fifteen sixty one in London. Bacon साहब का जन्म 22 जनवरी 1561 को लंदन में हुआ था। 22 जनवरी 1561 लंदन, ठीक। चलिए दूसरा पॉइंट हम लोग बढ़ लेते हैं आगे। Bacon died on April sixteen twenty six in London. Bacon साहब की मृत्यु जो है वह 9 अप्रैल 1626 को लंदन में हुई, ठीक। और आप कह सकते हैं अंग्रेजी साहित्य के एलिजाबेथन एज जो है आपका, उससे बेकन साहब कनेक्टेड हैं। और तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट आपको याद रखना है, Bacon is called father of English essays, कि अंग्रेजी एसेज का जनक किसको कहा जाता है, तो आंसर ध्यान रखिए, Francis Bacon is called father of English essays. अब जब हम ऑफ स्टडीज़ की बात करते हैं तो ऑफ स्टडीज़ की कुछ महत्वपूर्ण लाइंस आपको याद रखनी है, और मैं एक एक लाइन करते हुए उनको एक्सप्लेन करते हुए आपको इस ऐसे को आगे बढ़ाऊंगा, ठीक है। तो चलिए, पहला पहला पॉइंट है, studies serve for delight, for ornament and for ability. सिर्फ पहली की बात करते हैं अभी, इसी को एक्सप्लेन करेंगे। Studies serve for delight, for ornament and for ability. Francis Bacon के अनुसार स्टडी जो होती है वह कुल मिलाकर तीन उद्देश्यों की पूर्ति करती है। क्या क्या? आराम करते समय व अकेलेपन में अगर आप स्टडी करते हैं तो ये आपको मनोरंजन देता है, आनंद देता है। अगर आप अपनी बातचीत में स्टडी का प्रयोग करते हैं, अध्ययन को का प्रयोग करते हैं, तो आपका अभिव्यक्ति जो है वो आकर्षक और प्रभावी बनाने में अध्ययन काम आता है। तीसरा, कर्तव्य पालन करने की अवधि में अगर कोई भी कार्य करने अथवा कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने की क्षमता का विकास भी हम काय के द्वारा करते हैं, अध्ययन के द्वारा। यानी कि अध्ययन हमें क्या बनाता है, एबल बनाता है, एबिलिटी देता है। क्लियर साहब? तो क्या क्या अध्ययन के तीन प्रमुख प्रयोग। पहला डिलाइट। डिलाइट हम कब मिलती है? जब हमारे पास करने को कोई काम नहीं होता, हम आराम कर रहे होते हैं, तो उस समय ये हमें डिलाइट देता है। फॉर ऑर्नामेंट, अभिव्यक्ति के ढंग में अगर हमें अभिव्यक्ति को व्यक्त करना है तो अभिव्यक्ति को और अधिक प्रभावी बनाने का कार्य करता है कौन? स्टडी, अध्ययन। और तीसरा, किसी भी कार्य को करने के लिए योग्य बनाता है हमें अध्ययन। चलिए दूसरा पॉइंट हम लोग समझ लेते हैं। Crafty man condemns studies, simple man admire them and wise man use them. लेखक कहता है कि वे लोग जो कि बहुत अधिक चतुर होते हैं, चतुर यानी कि आप कह सकते हैं दुष्ट प्रवृत्ति के होते हैं, अनपढ़ लोग होते हैं, ऐसे लोग हमेशा अध्ययन से घृणा करते हैं, कंडेम्ड स्टडीज। ठीक है ना साहब। मूर्ख अध्ययन की केवल प्रशंसा करते हैं, लेकिन बुद्धिमान सफलता प्राप्त करने के लिए अध्ययन का प्रयोग करते हैं। उसका सीधा सा कारण है क्योंकि फ्रांसिस बेकन कहते हैं कि पुस्तकें जो होती हैं वो अपनी यूजनेस जो है उसको कभी व्यक्त नहीं करती। पुस्तकें और उनके ज्ञान के लाभ के लिए बुद्धिमानी का प्रयोग करना चाहिए। और बुद्धिमान लोग, हम क्या, जो बुद्धिमान लोग होते हैं वो क्या करते हैं कि जो उन्होंने पढ़ा, जिसका अध्ययन किया, उसका प्रयोग करते हैं सही समय पर, सही स्थान पर। ठीक, तो man admire them and wise man use them. ठीक है, चलिए तीसरा पॉइंट हम लोग समझ लेते हैं। Some books are to be tasted, others to be swallowed and some few to be chewed and digested. लेखक कहता है अलग अलग प्रकार की बुकें हैं, बुक्स होती हैं। कुछ किताबें सिर्फ टेस्ट करने के लिए होती हैं, कुछ किताबें रटने के लिए होती हैं, और कुछ किताबें ऐसी होती हैं जिनको कि हमें बहुत समझ कर ध्यानपूर्वक पूरा कॉन्सेंट्रेट होकर पढ़ना चाहिए। चौथा पॉइंट आप ध्यान रखिए, to spend too much time in studies is sloth. Francis Bacon का मानना है कि वह व्यक्ति जो कि अध्ययन में बहुत अधिक समय लगाता है, बहुत ज़्यादा समय अध्ययन को देता है, ऐसा व्यक्ति आलसी हो जाता है, क्योंकि ज़्यादा अध्ययन में समय देना व्यक्ति में आलस्य उत्पन्न करता है। ठीक है ना साहब। चलिए आगे बढ़ते हैं, पांचवा पॉइंट ले लेते हैं। अध्ययन के फायदे क्या-क्या हैं, यहाँ बताने का प्रयास है फ्रांसिस बेकन का। Reading make a full man, conference a ready man and writing an exact man. Francis Bacon कहते हैं अध्ययन जो होते हैं उनके अलग-अलग लाभ हैं, यानी कि जब आप अध्ययन करते हैं तो अध्ययन ज्ञान व्यक्ति को ज्ञानपूरक बनाता है। अगर आप कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लेते हैं, वाद विवाद में हिस्सा लेते हैं, तो आप एक्स्ट्रा इंटेलिजेंट या आप कह सकते हैं त्वरित बुद्धि वाले व्यक्ति बन जाते हैं। और अगर आप राइटिंग करते हैं, लिखने में लिखने में आपका ज़्यादा मन लगता है तो लेखनी जो है वो व्यक्ति को सटीक और व्यवस्थित बनाने का कार्य करती है। अब अलग-अलग विषय, कौन-कौन सा विषय व्यक्ति को क्या-क्या लाभ देता है, तो देखो लिखा है हिस्ट्रीज मेक मैन वाइज, इतिहास जो है वो व्यक्ति को बुद्धिमान बनाता है। पोएट्स विटी, जो कविताएँ पढ़ते हैं, पोइट्री जो होती है वो व्यक्ति को आप कह सकते हैं कि शब्दों को विभिन्न प्रकार से प्रयोग करने की क्षमता, अलग-अलग शब्दों को अलग-अलग तरीके से प्रयोग करने की क्षमता का विकास कविता के माध्यम से होता है। एंड मैथमेटिक्स सबटल, और गणित जो है वह व्यक्ति को क्या बनाता है, गंभीर बनाता है, यानी कि बुद्धि के पैनेपन को बढ़ाने का कार्य करता है। तो ये छः पॉइंट है जो कि आपको विशेष ध्यान रखने हैं। अब मैं आपको जल्दी से इस पूरे जो ऐसे है इसका समरी मैं आपको बता देता हूँ क्या है। FRANCIS BACON के एसेज जो होते हैं भाई, उनको हैंडबुक ऑफ प्रैक्टिकल विजडम कहा जाता है, ठीक है ना। और उसमें ये OF STUDIES जो है वो एक बहुत ही खूबसूरत ऐसे है इनका, आपको इन पॉइंट से समझ में आ गई होगी बात। तो लेखक कहता है अध्ययन तीन उद्देश्यों की पूर्ति करता है। आराम करते समय अथवा अकेलेपन में अध्ययन मनोरंजन का आनंद प्रदान करता है। बातचीत में यह अभिव्यक्ति को आकर्षक व प्रभावी बनाता है। कर्तव्य का पालन करने की अवधि में कोई भी कार्य करने अथवा कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय के लेने की क्षमता का विकास भी अध्ययन के द्वारा किया जाता है। अनुभवी लोग अपने पर्याप्त व्यवहारिक ज्ञान के आधार पर छोटे-छोटे टुकड़ों में कार्य को बांटते हैं अथवा उसके संबंध में निर्णय लेते हैं, किंतु सामान्य सलाह के लिए, एक व्यापक योजना के लिए अथवा किसी मामले के नियोजन के लिए वे लोग उपयोगी होते हैं जो तकनीकी एवं सैद्धांतिक रूप से निपुण होते हैं। आगे लेखक कहता है यह अध्ययन की एक महत्वपूर्ण हानि है, यदि इसे बहुत अधिक समय दिया जाए तो अध्ययन करने वाले में आलस्य की भावना उत्पन्न होती है। यदि बातचीत में अध्ययन का अत्यधिक प्रदर्शन किया जाए तो व्यक्ति का एक्सप्रेशन जो है, अभिव्यक्ति जो है वो बनावटी प्रतीत होती है। यदि सभी निर्णय पुस्तकीय ज्ञान के आधार पर लिए जाएँ तथा व्यवहारिक पक्ष को अनदेखा किया जाए तो विद्वान भी सनकी लगने लगता है। अध्ययन के द्वारा नैसर्गिक प्राकृतिक गुणों का विकास होता है, किंतु इसके व्यवहारिक प्रयोग के बिना सफलता असंभव है। स्वाभाविक गुण को एक पौधे की तरह काट छांट की आवश्यकता होती है कि अनावश्यक भाग जो है उसमें से हटा दिए जाएँ। अध्ययन यह कार्य करता है, यानी कि जो स्वाभाविक गुण है उनको काटने छांटने का कार्य क्या करता है, अध्ययन करता है। पुस्तकें अस्पष्ट व अंतर्विरोधी मार्गदर्शन करती हैं। अनुभव के द्वारा व्यक्ति विद्वान बनता है और अध्ययन का समुचित प्रयोग सही स्थान पर सही तरीके से करना सीखता है। अनपढ़ व बुरी प्रवृत्ति के लोग जो होते हैं वे अध्ययन से घृणा करते हैं। मूर्ख अध्ययन की केवल प्रशंसा करते हैं, किंतु बुद्धिमान व्यक्ति जो है वह सफलता प्राप्त करने के लिए अध्ययन करते हैं। पुस्तकें अपनी उपयोगिता कभी भी व्यक्त नहीं करती। पुस्तकों एवं उनके ज्ञान के लाभ का प्रयोग करना बुद्धिमानी है। बुद्धिमान लोगों की गतिविधियों का निरीक्षण करने से यह बुद्धिमान बुद्धिमत्ता जो है वो विकसित होती है। अध्ययन का उद्देश्य कभी भी निगेटिविटी नहीं होना चाहिए, निगेटिव नहीं होना चाहिए, नकारात्मक नहीं होना चाहिए। दूसरों का विरोध करने को अथवा उन्हें चुनौती देने के लिए भी अध्ययन कभी नहीं करना चाहिए। पुस्तकों में लिखी हर बात को अंधे होकर स्वीकार नहीं करना चाहिए। बुद्धिमानी इसमें है कि पुस्तकों में जो ज्ञान आपने प्राप्त किया उसका मूल्यांकन किया जाए और उसकी उपयोगिता पर निर्णय लिया जाए। अच्छा, अलग-अलग प्रकार की पुस्तकें हैं साहब बेकन के अनुसार। कुछ पुस्तकें महत्वहीन हैं, उन्हें आंशिक रूप से पढ़ना पर्याप्त होता है। कुछ महत्वपूर्ण किंतु रुचिहीन होती हैं, उन्हें पूर्ण किंतु शीघ्रता से पढ़ना चाहिए। केवल कुछ ही पुस्तकें इतनी महत्वपूर्ण होती हैं कि उन्हें सावधानी पूर्वक समझ समझ कर पढ़ना चाहिए। आगे बेकन कहते हैं कि कुछ पुस्तकें केवल अंशों में पढ़ी जाती हैं, पार्ट्स में पढ़ लीजिए। अन्य पुस्तकों को पूरी तरह किंतु बिना अधिक ध्यान दिए पढ़ आप पढ़ा जा सकता है। केवल कुछ पुस्तकें इस प्रकार की हैं कि उन्हें पूरी एकाग्रता और ध्यान से पढ़ना चाहिए। कुछ पुस्तकों को सहायक पुस्तकों के माध्यम से भी पढ़ा जा सकता है, किंतु ये पुस्तकें साधारण स्तर की होती हैं, इनमें गुणवत्ता व आकर्षण का अभाव होता है। लेखक इसकी तुलना भी करता है, ये उस डिस्टल वाटर की तरह होती है जो स्वाद रहित होता है, वह किसी की प्यास नहीं बुझा सकता, किंतु इसमें जल के सभी मूल्यवान तत्व में मौजूद होते हैं। बेकन आगे बताते हैं, अध्ययन एक व्यक्ति को ज्ञानपूरक बनाता है। वाद विवाद व्यक्ति को तुरंत बुद्धि वाला बनाती है, किंतु लिखने से व्यक्ति सही, सटीक व व्यवस्थित होता है। अतः यदि कोई व्यक्ति लेखन का कार्य कम करता है तो नेचुरल सी बात उस वह अपनी मेमोरी पावर को बढ़ा ले। यदि व्यक्ति वाद विवाद में कम भाग लेता है तो उसे अन्य प्रकार से अपनी बुद्धि के पैनेपन में वृद्धि करनी चाहिए। और यदि वह पढ़ता कम है तो उसे इतना अधिक धूर्त हो जाना चाहिए कि अपनी अज्ञानता को सफलतापूर्वक छिपा सके। यानी कि अगर आप लिखते भी नहीं हैं, पढ़ते भी नहीं हैं, कॉन्फ्रेंस में भी हिस्सा नहीं लेते हैं, तो आप इतने चतुर बनने का प्रयास करिए कि सामने वाले को ये अंदाज़ा ना हो पाए कि आपको कुछ आता नहीं है। अब देखिए, अलग-अलग विषय के अध्ययन से मानसिक मस्तिष्क के अलग-अलग विकार दूर किए जा सकते हैं। फ्रांसिस बेकन का मानना है। बेकन कहते हैं इतिहास का अध्ययन बुद्धि का विकास करता है। कविता के अध्ययन से शब्दों को विभिन्न प्रकार के प्रयोग करने की क्षमता का विकास होता है।
गणित बुद्धि का पैनापन बढ़ाता है तथा प्राकृतिक दर्शन दिमाग की गहराई दिमाग को गहराई से सोचने के योग्य बनाता है। व्यवहार शास्त्र का अध्ययन व्यक्ति को गंभीर बनाता है। तर्कशास्त्र एवं अभिव्यक्ति कला सफलतापूर्वक बहस एवं बात करने के लिए व्यक्ति को योग्य बनाती है। इस प्रकार अध्ययन व्यक्तित्व को प्रभावित करता है। यदि बुद्धि में किसी प्रकार का भी दोष हो तो समुचित अध्ययन उसे उसी तरह दूर कर सकता है जिस तरह व्यायाम द्वारा शारीरिक दोषों का उपचार किया जा सकता है। अब जैसे गेंदबाजी के द्वारा गुर्दे के विकास ठीक विकार ठीक हो जाते हैं, निशानीबाजी से छाती व फेफड़े के रोग ठीक हो जाते हैं, टहलने से वॉक करने से डाइजेस्टिव सिस्टम सही हो जाता है, घुड़सवारी करने से सिर तथा गर्दन को मजबूती मिलती है। यदि किसी व्यक्ति का मन मान लीजिए चंचल है, एक जगह स्थिर नहीं हो पाता, कॉन्सेंट्रेट नहीं हो पाता, तो उसे गणित का अध्ययन करना चाहिए, क्योंकि गणित में सवाल अगर आपको करने हैं तो आपको मस्तिष्क को कॉन्सेंट्रेट करना है। यदि उसकी एकाग्रता कमज़ोर हो तो उसे वैज्ञानिक परीक्षणों में व्यक्त कर देना चाहिए। इनमें अत्यधिक एकाग्रता की आवश्यकता होती है, वह एक लापरवाह व्यक्ति को परीक्षण बार बार प्रारंभ करना होगा। यदि एक व्यक्ति दो वस्तुओं में डिफरेंस नहीं कर पाता है तो उसे दार्शनिकों की रचनाओं में अध्ययन करना चाहिए, क्योंकि दार्शनिक प्रत्येक विषय पर बहुत डीपली डिस्कशन करते हैं। यदि एक व्यक्ति में इस प्रकार की क्षमता का अभाव हो कि वो उदाहरण देकर कोई विचार सिद्ध ना कर पाता हो तो उसे वकीलों के मुकदमों का अध्ययन करना चाहिए। इस प्रकार अध्ययन द्वारा दिमाग की प्रत्येक बीमारी जो है, कमजोरी जो है, उसका उपचार किया जा सकता है। तो ये है फ्रांसिस बेकन का के द्वारा लिखा गया OF STUDIES, और मुझे पूर्ण आशा है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। एक बार आप ध्यान से मेरे इस वीडियो को सुन लेंगे तो भी ये OF STUDIES जो है वो आपको हमेशा हमेशा के लिए याद हो जाएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो और अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। मेरा वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।